दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel में। तो आज मैं आपके साथ बहुत अच्छी जानकारी शेयर करूंगी जो छोटी सी है बिल्कुल। तो वीडियो पे जो है लास्ट तक बने रहिए, अच्छे से वॉच कीजिए इसको, और आपको जब भी कभी आपकी इसकी ज़रूरत पड़े तो आप इसको कर सकते हैं। ये आपको बहुत ही अच्छे से काम करेगा बिना किसी नुकसान के। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की ओर। तो आपको क्या करना है, एक गिलास पानी लेना है। आप पानी ले लीजिए एक गिलास, और साथ ही इसमें हमें लेना है नींबू। दोस्तों, ये नुस्खा है आपके पीरियड को लाने के लिए, यानी कि अगर आपका पीरियड रुका हुआ है और आपका पीरियड सही तरीके से नहीं आ रहा है, आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि क्या करें, क्योंकि जब हमारा पीरियड रुक जाता है तो हमें काफ़ी सारी हमारे शरीर में जो है बीमारियां होने लगती हैं, नई से नई बीमारी होने लगती है क्योंकि हमारा पीरियड रुक गया है। तो आज मैं आपको रुके हुए पीरियड को लाने का बहुत ही ज़बरदस्त घरेलू नुस्खा शेयर कर रही हूँ। तो इसके लिए आपको एक नींबू लेना है, पूरा नींबू को बीच से कट करके आपको पूरे नींबू का रस इसमें गिलास में पानी में डाल लेना है। डालने के बाद में इसको अच्छी तरह से आपको मिक्स करना है। मैं आपको बता रही हूँ तो आप ध्यान से वीडियो को देखिएगा। तो आपको एक नींबू लेना है और एक गिलास पानी लेना है। नींबू का रस, पूरे एक नींबू का रस आप निचोड़ के अच्छी तरह से एक गिलास पानी में मिक्स कर लीजिए। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो ये पानी आपको सुबह सुबह पीना है खाली पेट, यानी कि आपको नाश्ता नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, उठना है मॉर्निंग में। सबसे पहले आप पेस्ट ब्रश करने के बाद में सबसे पहले आप इसको नींबू पानी को पी लीजिए। पीने के बाद में आप आधे घंटे के बाद में कुछ भी नाश्ता वगैरह कर सकते हैं, खा सकते हैं, पी सकते हैं। और यही प्रोसेस आपको करना है रात को सोने से पहले। बस आप ये तरीका कर लीजिए, आपका रुका हुआ मासिक धर्म आ जाएगा और बिना किसी नुकसान के।